करेला में एक तब उपाया जाता है चरेंटीन जो डाइबटीज के लोगों के लिए भी मददगार होता है जो किसान भाई अगर बारिश के मौसम में इसकी खेती कर रहे हैं तो उन्हें सबसे पहले ये ध्यान देना चाहिए कि जो बलूई दो मट मिट्टी होती है वो इसको लिए सबसे उप्योगत होती है जिस खेत का वो चुनाव करें हैं इसकी खेती करने के लिए उसमें पानी यानि जल जमाव बिलकुल नहीं होना चाहिए थोड़ी उंची खेत होनी चाहिए उसके बाद उन्हें ध्यान देना है कि फसल चकर का बिलकुल सही प्रियोग होना चाहिए क्योंकि अगर हम एक ही खेत में बार बार अगर हम कद्दू बर्गिये सबजियां लगाएंगे तो जो उखरा बिमारी या उख्ठा बिमारी जिसको हम कहते हैं जरो में लगती है फुजरियम बिल्ट उसकी संभाबना होती है उसके बाद आपको ध्यान देना है कि इसमें आम तोर पे 20 से 25 तंड गोबर की खाद डाली जाती है अगर वो रुपाई या अंतिम जुताई से कम से कम 25 से 30 दिन पहले डाल देते हैं तो अच्छा होता है कद्दू बर्गिये फसलों के लिए हम लोग कहते हैं 80 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फोस्फोरस और 60 किलोग्राम पोटास की मातरा परियाप्त होती है जिसमें पोटास और फोस्फोरस की पूरी मात्रा ता नैट्रोजन की एक तिहाई मात्रा अंती जुताई के समय खेतों में डाल देनी है उसके उपरांथ आपको इसमें नाली बना के हम इसकी विजाई करते हैं हमें ये ध्यान देना है कि करीब 40-45 cm चौरी और 30-35 cm गहरी नाली हम बनाते हैं और एक नाली से दूसरे नाली के बीच की दूरी करीब 1.5 मीटर हम रखते हैं खीरा और करेला के लिए और 2-5 मीटर हम रखते हैं अगर हम लौकी या तोडी या कद्दू इस परकार की जो बड़े बेल वाली फसले होती हैं उनमें हम रखते हैं अब आपका नाली बन गया है उसके बाद उसमें खर पतवार नासी जो पेंडी मिथलीन होता है उसका 3 मिली लीटर प्रती लीटर पानी में घोल बना के कम से कम नालियों पे अबस्ची उसका छिरकाओ कर दें इस मौसम में ये सला दी जाती है कि आप बावर सिस्टम यानी पंडाल बनाएं अगर आपके पास लकडी है तो उसका ऐसे लगा के भी पंडाल बना सकते हैं या बिलकुल इस तरह से आप रसी या कोई लोहे की तार से आप एक मचान बना सकते हैं या कोई भी अन्मी लकडी पूसा संब्रदी है या पूसा हैबिरिड तीन है अगर आप गोल या नासपाती के आकार के लोकी लगाना चाहते हैं तो इसमें पूसा संतुष्टी का चैन कर सकते हैं जो पहारी इलाके के लिए पूसा संदेश जो है गोल लोकी है ये भी काफी प्रचलित है हम करेले की ब जंगली करेला देशी करेला उसमें पूसा पुर्वी पर जाती आई है खीरा अगर आप लगाना चाहते हैं इस मौसम में पूसा बर्खा यह बारिश के मौसम के लिए उप्युक्त है क्योंकि इसमें डाउनी मिल्डियू जो बीमारी है उसका प्रको कम होता है अगर आप धार पूसा विश्वास है या पूसा है और कुछ लोग जो चपन कद्दू आता है उसमें आजकल चपन टिंडा की तरह भी है जो देखने में टिंडा की तरह है लेकिन पूसा पसंद नाम की पर जाती है धोरा अधिक तापमान पे भी इसमें फ्हलन आता है इसका भी चैन कर सकत है अगर हम पेठा की बात करें तो पेठा में वीमारे सहस्थान की कई पर जाती है पूसा उज्वल हा दो हैबरीड पर जातिया है पूसा उड़ relaxed और पूसा सरेयाली और एक पेठा इसा उता होता जिसका सब्य भी बना सकते हैं पूसा सब्जी पेठा वन इस मौसम में चों और उसके लिए आप डाइथन M45 एक दबा है उसका 2 ग्राम परते लीटर पानी में छिरकाओ कर दें जितन किसान भाईयों अगर बिजाई नहीं की है तो बिजाई करने से पहले अगर आप अपने खेत के चारो तरफ अगर मक्य के तीन लाइन अगर लगा दें जो सफेद मक्य है वो मक्य के पक्ते पे चिपक जाते हैं और आपको दबा का एस्प्रे खेतों में कम करना पड़ेगा पीला एक यलो इस्टिकी काड आता है उसको 10-15 पूरे खेत में लगा सकते हैं और जो सफेद मक्य है इसके नियंतरन करने के लिए इमीडा क्लोप्रिट जो दबा है या एस्पीनो सैड है इनका आप 10 लिटर पानी में 3-4 मिले लिटर का घोल बनाके इनका आप शिरकाओ कर सकते हैं बाद के समय में जब आप में फलन प्रारंब हो जाता है उस समय में जो फल मक्य होती है वो इस समय में काफी परिशान करती है फेरोमोन ट्रै पाता है इसको आप 10-15 मार्केट से खरीद के अपने खेतों में लगा दें